नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागात है, तो दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा दुखत समाचार है दोस्तों, अरून जेटली जी का निधन हो गया है, तो दोस्तों विडियो के साथ बने रिए गे तक आपको पता चल से के कि आकिर भागी के निताओं ने या कांग्रेस पार्टी ने इनके निधन पर क्या बोला है, तो दोस्तों मैं बता दू कि नरेंद्र मोधी सरकार में वित मंत्री रहे वरिष्ट भाजबानेता अरून जेटली जी का सनिवार को नितन हो गया, वे 66 साल के हो गय थे, बीते 9 अगफ्त से अरून जेटली एम्स में इलाज करा रहे थे, एम्स की प्रवक्ता आर्थी वीज ने मिडिया के लिए जारी प्रेस रिलीजें बताया है कि जेटली ने सनिवार को दोपर 12 बच कर 7 मिनट पर अंतम सास ली, पिछले सप्ता सनिवार साम को रक्षा मंत्री राजनात सिंग जेटली का हालचाल जानने ए अकिल भारती आयूर विज्ञान संस्ता में भरती किया गया था, उन्हें ICU में रखा गया था, दोस्तो इस साल मई में जेटली ने प्रधान मंत्री मोधी को पत्र लिकर कहा था कि स्वाफ्त कारणों से वे नई सरकार में कोई जीमदारी नहीं चाहते हैं, उन्होंने लिखा था कि बीते 18 महीनों से उन्हें स्वाफ्त समस्याए हैं, जिसके कारण वा कोई पद नहीं लेना चाहते, वाकालत से राजनीती में आये अरून जेटली बीजेपी का दिगज नेताओं में सुमार रहे, दोस्तो अरून जेटली दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संग DDCA के अध अरून जेटली को संधाजली देते हुए लिखा, जेटली जी को हमेशा अर्थ बेवाफ्ता को संकट से निकालने और पट्री पर लाने के लिए याद किया जाएगा, बीजीपी को अरून जी की कमी खलेगी, मैं उनके परिवार के प्रती अपनी समयंदाए ब्यक्त करता दोस्तो केंद्रिय ग्रीह मंतरी अमित सा ने ट्वीट कर अरून जेटली जी का निधन पर सोक ब्यक्त किया है और इसे अपनी लिजी छहती बताईए, तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही है, आप इसके बारे में क्या सुचते हैं, दोस्तो ये बहुत ही दुखत समाचार है, तो दोस्तो आगे के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल एकिन को दबाना मत गुलिएगा, तो मिलते हैं आप से कैसी वीडियो में, टिक क्यार, बाई!